हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। मैं हूं नैन्सी मैम हिंदी क्लास के साथ। तो बच्चों, आज मैं आपको वाक्य ज्ञान पढ़ाऊंगी ए के मात्रा से, ठीक है? अभी तक आपने ए के मात्रा से जोड़कर लिखो तक पढ़ लिया है है ना? पढ़ लिया है ना अच्छे से? तो बच्चों, आज हम लोग वाक्य ज्ञान पढ़ेंगे और आपको पता है कि वाक्य ज्ञान से आपका चैप्टर जो होता है वो समाप्त हो जाता है, ठीक है? और उसके बाद हम लोग एक छोटी सी एक्टिविटी करते हैं कि आपको शब्द ज्ञान में कितने अच्छे से याद है पिक्चर्स। आपको तो पता ही है कि हर एक्टिविटी ए और बी ग्रुप में डिवाइड है, ठीक है? ए ऑलरेडी एक्टिविटी आप कर चुके हो, तो लास्ट में आप बी एक्टिविटी करोगे, ठीक है? इससे पता चलेगा कि आपने कितना अभी तक पढ़ लिया है और आपको कितने अच्छे से लर्न है, ठीक है बच्चों? तो हम लोग पढ़ना शुरू करें। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है पता है ना? आप अपनी हिंदी की कॉपी ओपन कीजिए और जैसे मेरी खुली हुई है कॉपी, बिल्कुल ऐसे ही आपको कॉपी ओपन करनी है। आपको सी डब्ल्यू लगानी है, ठीक है बच्चों? आज का डेट है one seven seventeen ten twenty twenty, ठीक है बच्चों? कौन सी मात्रा पढ़ रहे हो? ए। क्या है ये? ए। और उसकी मात्राएं कैसे होती हैं? ऊपर में दो मात्राएं लगी हैं, यानी कि दो पौनी, यानी कि दो चोटी, ठीक है? तो ये और ये मिलके क्या हो जाते हैं? दो, ठीक है बच्चों? तो क्या पढ़ना है? वाक्य ज्ञान ए और उसकी मात्राएं। तो वाक्य ज्ञान में हेडिंग क्या है? कौन सा टाइटल आपको पढ़ना है? सैर करें। सैर करें मतलब घूमना है, वॉक करना है, ठीक है बच्चों? तो आगे हम लोग पढ़े इसको। सैर करें में क्या लिखा हुआ है? पैर पैर से सैर करें। पा में ए का मात्रा र, पैर। पा में ए क्या होता है? पै, और र पैर। पैर पैर यानी कि आपके जो लेग हैं से सैर करें, यानी कि आपके कितने पैर हैं? दो पैर हैं, लेफ्ट और राइट लेग हुए ना, लेग्स हो गए, यानी कि दो पैर हैं, ठीक है? तो जब दो पैर हैं इसीलिए बोला है पैर पैर से सैर करें, ठीक है? नहीं किसी से बैर करें। बैर का मतलब होता है किसी से आपको गुस्सा नहीं करना है। जैसे आप, आपका कोई चॉकलेट ले जाता है या फिर आपका कोई सामान ले जाता है या फिर कोई आपको मजाक में ही हल्का सा टच कर देता है, तो आप क्या हो जाते हो? उससे गुस्सा हो जाते हो, ठीक है? कोई आपकी बात नहीं मानता है तो क्या हो जाते हो? आप उससे गुस्सा हो जाते हो। तो यानी कि बैर करना, ठीक है, उससे गुस्सा हो जाना, ठीक है, नाराज हो जाना। तो नहीं किसी से बैर करें, यानी कि किसी भी लोगों से आपको बैर नहीं करनी है, ठीक है? गुस्सा नहीं करना किसी पर, सबके साथ प्यार से आपको बात करनी है, ठीक है?
तैरे नहीं। तैरे नहीं का मतलब है स्विम नहीं करना है। कहाँ पर? नदी पर जाएँ। तैरे नहीं, नदी पर जाएँ। आपको क्या करना है? ऐसे ही नहीं तैरना है, आपको नदी में इसके लिए जाना है। ठीक है? समझ में आया? नदी पर जाएँ। सदा सभी की खैर मनाएँ। खैर मतलब होता है उसकी अच्छाई मतलब कि उसको अच्छा ही देखो आप ठीक है? आ, आ, लोग बोलते हैं ना भगवान करे वो स्वस्थ रहें ठीक रहें अच्छा रहें। जैसे आप कभी बीमार पड़ गए हो चाहे कहीं आप जा रहे हो कहीं आपको चोट ना लग जाए तो भगवान से विश करना होता है ठीक है? कि आप अच्छा अच्छे से रहो सही सलामत रहो आपको कुछ भी ना हो ठीक है? तो इसी के लिए बोला जा रहा है सदा सभी की खैर मनाएँ। तो न हमें क्या है बड़ी की मात्रा और बिंदु है। नहीं किसी किसी तो इसको फास्ट बोले इसको थोड़ा सा लेट से बोल रहे हो। किसी सी मतलब कि ये बड़ी है और ये किसी इसको फास्ट बोले हो तो ये छोटी हो गई किसी लंबी हो गई तो पता चल जाता है कि कौन छोटी है और कौन बड़ी वाली मात्रा लग रही है। इसमें एक चोटी यानी कि से यहाँ दो चोटियाँ लगी हैं यानी बा में आय की मात्रा क्या हो गया? बै र बैर करे क रा में ए का मात्रा करे ठीक है? यहाँ पर क्या है? ता में दो है, ठीक है? दो ए यानी कि ए की मात्रा है तय रा में एक है तो क्या हो गया? तय और रे रे, ठीक है? तैरे, न ही, नहीं, नदी, लंबा बोल रहे हो, नदी, यानी कि बड़ी की मात्रा, नदी, पर पर जाएँ, ठीक? सदा, मुँह आ का मात्रा है तो मुँह आपको ओपन करनी है, सदा, स भा में बड़ी की मात्रा, सभी, की बड़ी की मात्रा, खा में ए, यानी कि ख, ए, मुँह खुल जाएगा, ख, र, खैर, म, नाए, मनाए, ठीक है? समझ में आया? तो एक बार मेरे साथ साथ फिर से पढ़ें, ठीक है? ए, वाक्य ज्ञान ए, सैर करें। एक बार मैं पढ़ूँगी, उसके बाद आप मेरे पीछे पीछे बोलना। पैर पैर से सैर करें, फिर से बोलो, पैर पैर से सैर करें, नहीं किसी से बैर करें। क्या है? फिर से बोलो, नहीं किसी से बैर करें, तैरे नहीं नदी पर जाएँ। क्या हुआ? तैरे नहीं नदी पर जाएँ। ठीक है, लास्ट लाइन क्या है? सदा सभी की खैर मनाएँ।
फिर से बोलो मेरे साथ साथ, सदा सभी की खैर मनाएँ। तो बच्चों, आपको समझ में आ गया कि ये सैर करे में क्या लिखा हुआ है तो आपको इसी तरह से वाक्य ज्ञान को कई बार प्रैक्टिस करनी है। ठीक है? तो जितनी भी मात्राएँ हैं, आपको अच्छी तरह से कोशिश करनी है, प्रैक्टिस करनी है, कम से कम मिनिमम टेन टाइम्स या ट्वेंटी टाइम्स। ठीक है? आपको लर्न भी हो जाएगा और आप मात्राएँ भी अच्छी तरह से समझ जाओगे। ठीक है बच्चों? तो ये आपका क्या है? क्लास वर्क, यानी कि सी डब्ल्यू यानी कि सी से क्लास, डब्ल्यू से वर्क, क्लास वर्क। ठीक है? ये ए की मात्रा है। तो आपके होमवर्क भी क्या है? यही है H W one seven seventeen ten twenty twenty. ए ए की मात्राएँ। क्या पढ़ रहे हो? वाक्य ज्ञान। ए, सैर करें। जैसे मैं लिखी हूँ, सेम बच्चों आपको ऐसे ही लिखना है, सेम टू सेम, यानी कि दो होमवर्क, एक क्लास वर्क और दूसरा एच से होम, डब्ल्यू से वर्क, होम वर्क। ठीक है बच्चों? तो आपका यहाँ पर वाक्य ज्ञान समाप्त होता है कौन सी मात्रा से? ए की मात्रा से। तो अब अब हम लोग एक्टिविटी करें, करना शुरू करें बच्चों। ओके बच्चों, ये है एक्टिविटी। क्या है? सी डब्ल्यू यानी कि एक्टिविटी 17 10 20 20 है। एक्टिविटी आपकी ए की मात्रा ही है। ठीक है, ये ए कौन सा एक्टिविटी चल रहा है आपका? नाइन। ठीक है, नाइन चल रही है ना, तो एक्टिविटी नाइन। अब इसमें क्या है? एक्टिविटी नाइन का आपको बी देखना था। ठीक है, तो बी में आपने ए देख रहे हो और ए की मात्राएँ हैं। तो ए और ए की मात्राएँ की बुक को मैं खोलूं, आपको सारे पिक्चर्स याद है, उसके नाम याद है? अगर नहीं याद है तो आप इस पिक्चर को देख के सोचो कि इस पिक्चर का नाम क्या है और इसको कैसे लिखा जाता है। ठीक है, आपने ये पढ़ा है, मैंने इसका पिक्चर दिखाया है आपको। अगर आप पिक्चर भूल गए हो तो फिर आपको मैंने शब्द ज्ञान जोड़कर लिखो मैंने सिखाया है। ठीक है, उसमें भी इसका नाम लिखा हुआ है। और अगर फिर भी भूल गए हो तो मेरी वीडियो देखो, आपको याद आ जाएगा। ठीक है, कि इस वीडियो में इस पिक्चर का नाम क्या है। तो ये क्या है मैं बताऊं? चलिए बता ही देती हूँ। ये है थैला। ए का मात्रा है, इसीलिए क्या हो गया? ये क्या है? बैग की तरह है। ये है थैला। ठीक है, थैला मतलब बैग इंग्लिश में बोलते हैं। ठीक है, झोला, थैला, ठीक है, बैग। तो था में ए का मात्रा, ला में आ का मात्रा, थैला। फिर से बुक मैं टर्न करती हूँ, ठीक है, पीटीओ करती हूँ। ये क्या है? पैसा। यहाँ पर लिखी हुई भी है पैसा। ठीक है, इंग्लिश में भी लिखी है और हिंदी में भी लिखी है। क्या है? पैसा, यानी कि प में ए का मात्रा, सा में आ का मात्रा। ये कितना पैसा है? वन, यानी कि एक पैसा। ठीक है, तो यहाँ पर क्या लिखना है? पैसा। ठीक है बच्चों, टर्न करूं पेपर।
यानी कि बुक मैं पलट दूं। यस, ये क्या है? बैटरी। क्या है? बैटरी। इस, ये है टॉर्च, इसके अंदर में लगती है बैटरी। लेकिन आपके बुक के जो पेपर मैं आपको जो बता रही थी उसमें क्या लिखा हुआ था, मेंशन था बैटरी। क्या था? बैटरी। बा में ए का मात्रा, ट रा में बड़ी की मात्रा, क्या होगा? बैटरी। तो इस फोटो को देख करके आपको यहाँ पे क्या लिखनी पड़ेगी? बैटरी। ठीक है, मतलब कौन सा ए का मात्रा लगता है उसी से आपको पिक्चर देखनी है। तो ये हो गया बैटरी। तो बच्चों आपको समझ में आ गया, एक आपने बैटरी पढ़ा, दूसरा आपने पैसा देखा और स्टार्टिंग में आपने थैला देखा। तो अब ये आपके क्या है, एक्टिविटी समाप्त हो गए। तो अभी तक आप ये पार्ट वन की वीडियो देख रहे हो जिसमें मैं आपको वाक्य ज्ञान और एक्टिविटी करा रही हूँ। कुछ बुक के वर्क आपके सहज हिंदी रचना में छूट गए हैं जिसको मैं पार्ट टू में कंप्लीट कराऊंगी। ठीक है बच्चों, तो आप तैयार हो? तो अगर नहीं तैयार हो तो प्लीज आपसे निवेदन है कि आप सहज हिंदी रचना की बुक निकाल के बैठ जाओ ताकि आप पार्ट टू में आपको इजी हो जाए पढ़ने के लिए। ठीक है बच्चों, तो आज के लिए और अभी के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो हम लोग पार्ट टू में अपने सहज हिंदी रचना की बुक से मिलते हैं। ठीक है बच्चों, ओके बच्चों, bye bye and take care.